हेलो एवरिवाइन आए माकाश गोर वेलकाम बैक टू यू आर इंडियर मेटिकल लेक्चर आप लोग लिए फिर से इंपोर्टेंट उपीक को लिकर आयो मेल रिपोड़क्ट्व सिस्टम में ने ओलरी फीमेल रिपोड़क्ट्व सिस्टम एक्सप्लें कर दिया था इस वीड मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हो मैं आपको लोग को नोट्स प्रोएट करवा दूँगा स्टार्ट करते हैं रिपोड़क्ट्व सिस्टम मेल रिपोड़क्ट्व सिस्टम होता क्या है आप अच्छे से समझेगा मेरा प्रोमेस है पूरा वीडियो देखना एंड में जाके मेल रिपोड़क्ट्व सिस्टम होता क्या है एसा सिस्टम एसा प्रोसेज जिसमें मेल सेक्स गेमेट्स बनते हो अब यह मेल सेक्स गेमेट्स क्या होते है मेल सेक्स गेमेट्स का मतलब होता है इस पाम सेल जिसे हिंदी में हम शुकरानू कहते है ठीक है नर जनन तंतर के अं Reproductive System में क्या होता है बहुत अलग-अलग ओर्गन आते हैं जिसे टेस्टेस हुआ स्क्रोटम हुआ सेमिनल वैसाइकल बहुत सारे पार्ट ऐसे आते हैं जो अलग-अलग है हम उनको अलग-अलग explain करेंगे में जैसे की primary sex organ पहले आता आपका primary sex organ और secondary sex organ primary को प्राथ्मिक जननतंत्र भी कहते हैं और दित्ती जननतंत्र अब देखो primary और secondary में अगर आपको याद हो तो मैंने पहले भी बताया है कि primary sex organ वो और होते हैं जो कि सहायता करते हैं अंगों की प्रिजनन करने वाले अंगों की सहायता करने वाले अंगों को secondary sex organ कहा जाता है देखे प्राइमरी और secondary क्या होता बताता हूं primary sex organ जिसे प्रात्मिक जनन तंत्र कहते है क्या होता है panice link जो की directly sex करता है sex में involved रहता है ठीक है देख सकते हो diagram में यह वाले जुछा है primary sex organ जो की directly sex करेगा sex में involved रहता है penis जिसे link कहते है scrotum underkosh की थेली भी directly sex में involved रहती है två time testis क्या होते है अब देखो primary sex organ तो हमने देखे primary sex organ penis, testis और scrotum को छोड़ के जितने भी अंग आते हैं सारे secondary sex organ होते है समझ मैं primary का मतलब जो directly sex में involved रहे कौन कौन से रहते है penis रहता है, scrotum रहता है और testis रहता है यह directly sex करते है इनके अलावा अगर मैं बात करूँ तो जितने भी organ बनते हैं वो सारे secondary sex organ में आते हैं जैसे epididymus हुआ, अलग अलग पाट हुआ, सबसे पहले हम लोग देखो simple बात समझेंगे testis का व्रशन का structure क्या होता है, यह बहुत important है, ठीक है व्रशन क्या होता है, ठीक है testis found in pairs, it is a oval shaped gland which is fitted in scrotum simple बोलना चाहता है कि जो testis होता है आपका testis देखको एक बार, व्रशन जोड़े में पाए जाते है पहली चीज़े व्रशन जो testis होते हैं हमेशा क्या होता है, पेर्स में पाए जाते है गोलाकार ग्रंतिया होती है, गोलाकार oval shape में होते हैं और यहां अंड़कोश के अंदर पाए अंड़कोश जो थेली होती है scrotum जिसे हम pouch केते हैं, उसके अंदर ही simply पाए जाते है, अगर मैं आपको diagram दिखाओ इसका एक ठीक है, अगर आप लोग देख पा रहे होंगे, तो यह वाले जो हिस्सा है ना, यह तो अपना urinary system का part है बट यह वाला, यह होते हैं इन वाले part को हम बोलते है testis, यह क्या है, दोनों साइट testis होते हैं, यह वाले हिस्से को हम penis बोलेंगे, ठीक है यह primary sex organ अभी आपको बताया, ठीक है, देन उसके बाद हमने देखा हैं, अहां पर यह जो testis वाले structure है, hang रहते हैं, यह जो testis वाले structure है, यह पेक रहता है, किसमें पेक रहता है, scrotum एक थेली होती है, उसके अंदर पेक रहते हैं, अब इस testis का, one testis का हमें structure को समझना है, कि इसके अंदर क्या-क्या होते है, क्योंकि actual में अगर मैं आपको बताऊं, तो इसके अंदर ही आपकी formation होती है, किसी इच की इसके अंदर होती है, इस pump cell EC के अंदर बनते हैं, तो पहले हम structure पढ़ेंगे testis का, then फिर internal structure penis का दिखा दूँगा, मैं आपको, ठीक है, तो पहले main important testis का, तो हम testis का पहले structure को समझते हैं, ठीक है, आगे बढ़ता हूं, यहां से आपको, अब देखिए, normal weight of testis, जो normal version बता रहा है, testis का कितना बजन होता है, 15 gram के something, इसका normally weight होता है, ठीक है, देख लो diagram में भी आप लोग देख सकते हो, एक बार यहां पर भी देख लो, यह सारी चीजे हम लोग discuss करेंगी, शुकराश है मोतर रहली, बट अभी हमको testis को discuss करना है, जिसे हिंदी में वरिशन, वरिशन कोस, जिसे थेली बोलते हैं, ठीक है, शुकरवाई का, ठीक है, कितना बजन होता है, normal याद रखना, 15 gram के something, इनका बजन होता है, normal length, जो लंबा site of testis present a special type of layer which is called tunica vaginalis, देखो, tunica vaginalis क्या होते है, सबसे उपर वाली, सबसे आउटर वाली layer होती है, ठीक है, वरिशन के सबसे उपरी परजवाई जिसे tunica vaginalis बोलते है, देखो, diagram देख लो, एक बार यहाँ पर, जो सबसे उपरी structure आपको दिखा रहा है, यह वाली जो ले चाहता है, कि जो tunica vaginalis, जो बाहर वाली structure थी, उसके अंदर वाली structure को में क्या आप लोगो, tunica albugenia, आप डाइग्राम में यहाँ पर देख सकते हो, यह लाईजगो, सबसे बाहर वाली structure को त अपने क्या बोलता, इस वाली structure को आपने बोलता, इस वाली structure को आपने बोलता, अब नेक्सी जातीस में, this tunica albugenia start folding and convert into seminiferous tubule, यह बहुत important है, albugenia क्या होती है, अंदर से मुढने लगती है, और यह मुढते मुढते seminiferous tubule में बदल जाती है, अगर आप diagram में देख सकते हो, तो यह आपको diagram दिख रहा है, बाहर वाली layer को क्या बोलता, tunica vaginalis, inside of layer को क्या बोलता, tunica albugenia, अब यह tunica albugenia क्या हो, अंदर से मुढने लग गई, ऐसे folded होने लग गई, इस folded structure को मैं बोलोंगा, tunica albugenia जब मुढ जाएगी, तो से बोलोंगा, seminiferous tubule, बहुत सारे testis के अंदर tubule होते हो, tubule के अंदर ही आपके बनते है, sperm cell, ठीके, तो यह structure समझ माया, कि यह सबसे testis के सबसे बहारी परत को tunica vaginalis कहा जाता है, tunica vaginalis के अंदर की side जो layer होती है, उसे tunica albugenia कहते है, अब यह tunica albugenia कुछ समय के बाद इसे folded होना चालू हो जाती है, मुढना चालू हो जाती है, इस मुढे हुए structure को मैं simply कहूंगा, seminiferous tubule, ठीके, इतनी चीश सम मैं अब मैं आगे बढ़ता हूँ, seminiferous tubule के अंदर जाते हैं हम लोग, inside of seminiferous tubule, tubule के अंदर seminiferous lobule present होते है, जिने क्या बोलते हो, seminiferous tubule के अंदर seminiferous lobule पाये जाते है, इनके अंदर शुक्राणू बनते हैं, दोको diagram में अगर आप देख सकते हैं, सबसे पहली बाहरी लेय tunica vaginalis, tunica vaginalis, tunica albugenia, tunica albugenia, tunica albugenia अंदर से मोडने लग दिये है, tubule, यह बड़े बड़े आपको ऐसे compartment दिखाई दे रहे हैं, इनको बोलते है, अपन seminiferous tubule, seminiferous tubule के अंदर, seminiferous tubule के अंदर, अगर आपको दिखाई दे रहे हैं, तो पतली पतली इसी नलिया मोडी इसी गुमाओदार structure दिख रहा होगा आपको, तो इस structure को मैं simply क्या कहूँगा, इस structure को का जाता है, seminiferous lobule, ठीक है, लोबियूल के अंदर जो है आपके बनते हैं, इस pump cells, ठीक है, आगे बढ़ता हूँ मैं, many seminiferous lobule make a group of duct which is called vas deferentia, बोलना चाहता है, कि जब बहुत सारी seminiferous lobule मिल जाती है, तब यहाँ नलिया बना लेती है, जिसे वास deferentia क्या आ जाता है, वास deferentia क्या बोलते देखो, अगर आपको diagram दीख रहा हो, फिर से repeat करता हूँ, सबसे बाहरी layer को, tunica vaginalis, अंदर वाली को, यह अपस में एक जगा पर जिस जगा पर connect हो रहे है, इसे बोलते हैं, वास deferentia यह वास deferentia होती है, यह बहुत सारे duct का connection होती है यहां पर ठीके, याद रखेगा वास deferentia बहुत सारे tubule जब आपस में connected हो जाते है, वास deferentia बन जाती है, अब देखो, वास deferentia connected with hollow tube which is called epididymis देखो भार वाली लेर को टुनीका वेजयनलिस एलबुजीनिया एलबुजीनिया अंदर सन मूढएतो ट्यूभील बनेगे ट्यूभील केंदर लोबुल बनते लोबु logs जब जुड़ते तो खोकला पाइप होता है जिसके दोरा शुकुराणू स्पम बाहर निकल जाते है ठीक है वास इफ्रेंशिया खोकली नली से जूड़ी होती जिसे एपटी डाइमस कहते है वही बात हिंदी में एक्स्प्लेंड हुई है सेमिनल वेसाइकल अब दोखो यह तो था टेस्टिस का स्ट्रक्चर पूरा ठीक है आयोप कोई चीस समझ में आयोगी फिर से एक बार जरा सा रिपीट कर देता हूं टेस्टिस के सबसे बाहरी और एक परत पाई जाती जिसे ट्यूनिका वेजानिलिस बोलते है फिर उसके आज बहों समिने अचाहरा कोई समसिलव लोगुलсть के अंदर बनते है इतनों के पाई जाते हैं ऐस्टिस यह आपस में कनेक्टेट हो जाते है जिसे बोलते है वास एप्रेंशय वास एफरेंशय और वास एफरेंशय आगे चलके एपिटी डायमें में बदल जाती है एपिर इन्टू वास इफ्रेंशिय देखो यहां पर आपको यह शुकराशे दिखाई दे रहे हैं यहां पर यह स्ट्रेक्चर होता है यह ग्लेंड है यह क्या करती है एक स्पेशल टाइप को फ्ल्यूट को प्रेड्यूस करती है जिससे क्या होता है इस प्रम को मोश्चर मिलता है स्पम हलका लिक्वीडी बनता है इसकी वज़ेश शुकराशे सेमिनल वैसाइकल होती है ठीक है यहां एक विशेश प्रकार की ग्रंती होती है जो कि एक तरल पदार्त को निकालती है इस इंपोर्टेट ग्लेंट विच इस ओल्सो प्रिडूज़ फ्ल्यूड एंड इस बिकाम अस फ्रम सेल एक्ट्यू यह भी विशेश प्रकार की ग्रंती होती है जो कि शुकराणों को उत्तेजित में करती है उत्तेजन शील बनाती है उत्तेजित करती है उसमें पावर देती है यहाँ पर अगर आपको दिख रहे होगी यह रही आपकी प्रोस्टेट ग्लेंट यह नली से चुड़ी हुई है इस प्रोस्टेट ग्लेंट के अंदर कुछ ऐसे लिक्विड पाया जाते है जो की इस प्रोस्टेट करते है और उससे वह एक्साइट होके वेजाइन के अंदर जब इंटर करते है तो वह स्पीड से अंडाशे तक मिंस एक तक पहुच जाते है और वहां पर जाके फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस होती है वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे इसकी एक और वीडियो आएगी है पार्ट वन है पार्ट टू डालूँगा लिंक डाल दोगा डिस्क्रिप्शन में जब भी आएगी महां से जाके आप लोग देख सकते हो नोट्स के लिए स्क्रोल डाउन करना सब आप लोग मुझे आप लोग मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हो थैंक्यू फॉर वाचिंग यूर इंडियन मेटिकल लेक्चर